नमस्कार दोस्वों आप शिबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों आप शिबी को बता दें कि अब आप शिबी के जुनकाल में आने वाले दस दिनों का शमय बहुती अच्छा और बहुती महत्पुन शमय शावित होने वाले हैं जिहां दोस्तों यश में आपके घर खुश्यों की लहर दोड़ने वाली है और आपके शत्रु के घर गम की नदियां बहने वाली है यानि कि दोस्तों अब आपके जुनकाल में शत्रु का विनाश होना तै हो चुका है जिहां दोस्तों और इसके उपरांती आप शबी की जु वहां व्याष्य के उपूद रॉनुजह मत क्यान हो कर दो, आप शिभी को प्राइएर, गुनि सब्सक्राइं, के शारे शुभी अशुभ में बदल जाते हीं जिहां दोस्तों कहने का तात्फ्रियाँ की गरहों की बदलती चाल में कभी भी श्रम भी पिदू होती दोस्तों हमेशा गरहों की चाल में बदलती बदलाव रहते जियां दोस्तों और इव्यक्ति शम säbκति आए वी घड़े कुछे हैं झेंग मिलती है जब आपको कोई क्वजर्फ़न कर देते हैं जिनसे क्वजर्फेच जयु आपके कriel पिशिंग सब्सक्राइब होते हैं लेकिन दोस्तों हम आप उपने राश होने की आफशक्ता नहीं है आब आप को चिंता करने की आफशक्ता नहीं है कि दोस्तों आनेवाले दस दिनों का श्माज में आप चुकून को श्रिवपन का प्राप्ति होगी धंदोलत में बड़त्री होगी आपके जुनकाल में इशुवर का भी आपको शिरबात प्राप्त होगा जिहां दोस्टों तो आने वाले दस दिनों में आपको कौन-कौन शिरबातों का ध्यान रखना है ताकि दोस्टों फिर से आप शत्रु के जाल में ना फशे और फिर से आप शत्रु के उपर अपने जीत का जंडा गार्ट सकें जिहां दोस्टों बहुत ही खाज वीडियो है गरों की गोच्टर पर निमित है जो कि दोस्टो में आपको शत्रु भी प्रेशान नहीं करने वाले हैं जी हां दोस्टों तो ऐए दोस्टों बात करते हैं शर्व पर्थन दोस्टों जो भी भगवान शनी देव के शच्चे भकते हैं दोस्टों वीडियो को एक प्यारा शलाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट बोक्ष में शच्चे मन सच्चे हिर्देभावशे जैशनी महराज जरूर लिखेगा दोस्टों कर्मों के दाता भगवान शन्देव आप शिवी के जुनकाल में आपके घर परिवार में हमेशा प्यादिश्टी रखेंगे जिया दोस्टों अगर आप चैनल पर भी नए हैं तो करके ओल पर शलेक्ट करतें ताकि इसी प्रकार के और महत्त्वी जरकार आप तक शब्से पहले पहुश सके तो आई घविता में जड़किश कि मुझे शम रहने वाली लोग शब्चे ज्यादा पशंद है हर परिस्तिती में व्यक्ति का शंब बना रहे ये बड़ी बात है दुख में ज्यादा दुखी ना हो और शुक में ज्यादा उचलेना शुक दुख मान और अपमान जय प्राजय कोना पाना आना जाना लाभानी ये तो लगा ही रहेगा, जीवन में, अगर एक जेशे इस्तिती शदा बनी रहे, तो जीवन मुश्किर हो जाएगा, एक पल कोई जन्म ले रहा है, खुश्या मना रहा है, तो इशी पल कोई किशी की अर्थी उठ रही है, दुख मनाय जा रहा है, माहौल गमगीन है, कहीं कोई शुहागन बन रही है, तो कहीं किशी का शुहाग उजड़ रहा है, इन सब पलों में व्यक्ति को भावनों में ना वही तो कोई बात है यहोदियों में एक कथा कही जाती है कि यहोबा भगवान को क्या पशंद है और क्या नापशंद है कथा में आता है कि यहोबा को घमंट से चड़ी आँखें गलत मार्ग पर चलने वाली पाउं किशी का हक छिने का हाथ और जूठी गवाई देती जीब प इतकारी वानी बोलती जीब उलास उत्सास से भरा हुआ हिर्दे शांत मत्सिक चेहरे पर प्रशंता के भाव और होठों पर मुश्कान पशंद है लेकिन ये शब बड़ी महंगी और महंगी चीजों के लिए किमत चुकानी पड़ती है ये किताबों में पढ़ने शी या खा आपका शेंसी मानाव मिलना शोभाग और शद्गुरू मिलना परम शोभाग की बात है जीवन में अगर शंत है तो फिर शदा ही बशंत है जीहां दोसों तो दोसों आज कहीं हग्यान अगर आपको शमल में आई हो अगर आप इनमें शच्चाई देखें हैं तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा से लाइक जरूरी किजिएगा और इनके लिए कमेंड बॉक्स में लिए जैश रिकिशना राधी राधी आपको मिलने वाली हैं शादी दोस्तों कौन को आपको ध्यान रखना है दोस्तों अपर रहन शहन के प्रति अधिक सजगर हैं न मित्रों अपर शाहिएगों के बीच आकर्शन का कारण बनेगा शमाज में भी आपकी छवी और अधिक निक्रियेगी दोस्तों जीवन के प्रतिश शकार्तमक दिश्चिकोन आपको मांशिक रूप से और सारी रूप से दोनों रूप से स्वास्त रखेगा इसको प्राहन दोस्तों ये शमय अगर आपकी सावधनी को रिकर बात करें तो दोस्तों ये शमय धन से समझेत किसी भी परकार के लेंदेन में शावधनी रखें शाथी धोका आउशकता है दोस्तों और आप किशी आर्थिक पैशानी में भी इससे उलज जाएंगे भुमिशमंदी जो भी खरेत पुरोत करते शमय कागजदों की अच्छी तरह से जाँच करवा लें ये आपके भुष के लिए बैतर होंगे इसको प्रांदी दोस्तों ये शुमय आपके लिए जो से महोंगे आपको बता दें कि आपके बीचारी आपके दूस्मर बने रहेंगे हर किशी व्यक्ति के बारे में नकार्तमक होना आपको अपने ही अंदर नकार्तमकता भी दिखा शकता है दूस्तों इस बात का ध्यान रखें कि दूसरों को बदलने का जिद और कुषिपी रीलेस्दैशिब को खराब होने के रिए दूसरों को जमेदार ठाराना आपको पीरिवेक्थियों से दूर कर रहा है दोस्तों खुद के दवरा होई गलतियों की जिम्यदारी उठाना आपको यश्मेश सिखना होगा इसको प्रांद दोस्तों यश्मेश आपको बदा दें कि दोस्तों भावनों की बजाए चोतराई और विवेक्षी काम आपको लेना चाहिए प्रस्तिती जो है आपके पक्ष में कार कर रही है दोस्तों बच्चों की किलकारी शुमन्दी कोई सुप सुचना भी यश्मेश घर में मिल सकता है जिससे उत्सा भरा महौल भी रहेगा शाथी दोस्तों किसी अटके हुए काम को पुरा करने में भी यश्मेश आप सक्चम रहेंगे इसको प्रांदोस्तों यश्मेश आपको बता दे कि किसी भी योजना को बनाने शुप पहले उस पर भली बांती विचार आउश कर लें बैतर होगा कि दोस्तों घर के सबी सदिस्यों की शला है पर जरूर ले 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 दोस्तों पेसे के मामले में किसी भी बल्भी यश्मे विश्वास ना रहें खुद पर ही और पिर सबी गत्वतियों को आप अपने तरीके से जमालें यह आपके लिए बहतर होगे इसको ब्रांदोस्तों यश्मे आपके लिए कठीन लग रही है उतनी कठना यहां आपके जिवन में नहीं है केवल आपके विचारों द्वारा आप जो है खुद को तकलिफ दे रही है इसलिए दोस्तों रोजमर्रा की जिन्दगी से थोड़ा ब्रेक लेकर फिर अपने आजी करतितियों में अभी आपका महत्पून योगदान होने से आपका मान समान भी अश्मे बढ़ने वाला है इसको प्रांदोस्तों अगर घर या फिर वहां शमंदी खरिदारी की विजना बन रही है तो दोस्तों उसके लिए जो समय होंगे समय अनुकूल है इसको प्रां लाने के लिए कुछ आत्मी चिंतन भी आप याश्मे करें इसको प्रांदोस्तों याश्मे आपको बता दें कि दोस्तों आपको अपनी गलती सुधारने का आउश्वर भी याश्मे प्राप्त होगा इसलिए दोस्तों अपने दवरा हुए कामों को जो भी गलत काम थे आप बता दें आपके लिए शमयोंगे दोस्तों अपने परवार के लिए किसी परकार के मुद्दे पर विचार मुस आपका हो सकता है तथा बच्चों की भी उत्तम विचारों की वज़े से उनकी सहारना होगी भूमी शमंदी कारियों में भी अगर कि निवेश करने की आप प्लान बना कर रखें कभी कभी आपका संक्लानों सभाव दूसरों के लिए प्रिशानी का कारण भी बच रखता है यो अवर्ग बेकार की गत्युद्यों में शमय नस्ट ना करके अपने केरियर शमंदी युजनाओं पर ध्यान फोकस करें इसलिए आपके भुष के लिए बहतर हो इसको प्रांदोस्तों यश्मय आपके लिए सुनोंगे आपको बता दे कि आपके दोवरा किये गए कामों के बारे में दूसरों के दोवरा पर्षणा मिलने की अपक्षार रखना आपके लिए तकलिप दायक हो रहा है इसलिए दोस्तों अपना काम करते रहें और बड़ा इस प्राप्त करने की सोच रखकर आगे बढ़े दोस्तों आपको आपके अंदर की सच्चाई और काम के परते निष्टा को आगे बढ़ाना चाहिए इसको प्रांदोस्तों यश्मय अगर आपके केरियर को लेकर बात करें तो दोस्तों यश्मय आपके वाईशाय के लिए स शबल रहेंगे याश में ऑफिस का महाल जो है बहुत ही शान्ती पूर्ण रहेगा इसको प्राहन दोस्तों आपके केरेर के लिए जो समय होंगे आपको बता दें कि याश में कारी छेतर में कुछ खास फेसले लेने में दिक्कत महसूस हो सकती है तो तुम बहतर होगा कि कुछ कुछ भी नया शुरू करने कि आपक्षा अभी वर्तमान पर ही अपना ध्यान को आपको फोकस करें नोकरी पेशा वेक्तियों को किसी ओफिसल कारी के लिए यातरा करनी पर सकती है इसको प्राहन दोस्तों यश में आपके केरेर के लिए जम्योंगे आपके वाविशाय के ल दोस्तों आपको बता दें कि बिजनस में अपने लक्ष की क्वैलिटी को अधिक बहतर बनाने में आपको ध्यान देना चाहिए दोस्तों कोई महत्पुन ओडर भी आपको मिलने की शमाना बन रही है यह मार्केटिंग और शंपर्क्षूत्रों को और अधिक मजूद करने का स्वेख होगा दोस्तों आपको बता दें कि यह शंपर्क्षूत्रों आपके भुष के लिए बहुत ही मैंत पूर्ण शाप्ट होंगे तो दोस्तों इन पर जरूर ध्यान दें इसको प्रांतों सो यह में अगर आपकी लवलाइप को लेकर बात करें तो दोस्तों यह में आपके प्रेम जीवन के लिए समयोंगे दोस्तों आपको बता दें कि जीवन साथी के शाथ उचीत ताल्मिल बिठा कर रखने के लिए आपको शयूग आवश्चक है विवातर शमंदों से दूरी बना कर रखें यह आपके इसमें लव लाइफ के लिए बहतर होंगे इसको प् बता दें कि पती पतनी दोनों ही वैस्ता की वजश्ची घर पर शमय नहीं देपाएंगी प्रंतु घर का महौल जो एक खुश्चनमा बना रहेगा किशी भी परकार की चिंता ना करें इसको प्रांदोस्तों यह में आपकी स्वास्त यानिस सहत को लेकर बात करें तो दोस्त अत्यधिक काम की वजशे आपका जो शौभा हो है उनमें चिर्चिरा पन हो शकता है दोस्तों मेट्रेशन या फिर योगा करना यश में आपके शमस्या का उचित निवारन होगा तो दोस्तों इन पर जरूर ध्यान दें इसको प्रांदोस्तों यह में आपके स्वास्त प्रखार जैसी प्रेशानी पर रह सकती है लपरवाई ना करें तथा उचित दिलाच यह समय जरूर ले आपके स्वास्त के लिए होगी आपको बता दें कि स्वास्त अंत तक ठीक होगा किसी परकार की चिंतार ना करें परदूस्तों लपरवाई भरतना इसमें आपके परके यह आपके स्वास्त के लिए ही बहतर होंगी